प्रमेच्छे, कथन, किसी वृत अत्वा सरवांगसम वृतों की बराबर जिवाएं केंदर से या केंद्रों से समान दूरी पर होती है, ज्यात है, वृत में पी क्यू और आरेस दो समान जिवाएं हैं, तथा ओ से पी क्यू और आरेस पर क्रमशह, ओ एल और ओम लंब डाला ग हो गया है, सिद्ध करना है, ओ एल बराबर ओम रचना, ओ को पी तथा आर से मिलाईए, उप पत्ती, इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि पी क्यू बराबर है, आरेस से यह हमें ग्याद है, अब कहीं हम एक बटा दो से दोनों पक्षों में गुणा करेंगे, तो हमें प्राप्त होंगा, एक बटा दो पी क्यू बराबर एक बटा दो आरेस, एक बटा दो पी क्यू बराबर एक बटा दो आरेस, एक बटा दो पी क्यू को हम लिख सकते हैं, पी एल और उसी दर से आरेस का आधा, एक बटा दो आरेस का जो आधा है, वो हम आरेम लिख सकते हैं, यहाँ पे हमने नियम लगाया है कि केंदर पर केंदर से केंदर से जीवा पर जीवा पर डाला गया अलम उसे समान भागों में बाटता है और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि ओपी जो रेखा कंड है, वो ओ आर से बराबर है क्योंकि यह एक ही वरित की तरिज्जा है यहां देखेंगे कि कोण ओ एल पी बराबर है कोण ओ एम आर से जो की नब्याश है यह हमारी रचना से इसी तरह से त्रिभुज ओ एल पी शर्वांग समें त्रिभुज ओ एम आर से यहां पर हमने आरहेस समकोण कर्ण आरहेस समकोण कर्ण भुजा सर्वांग सम्टा प्रमेसे हमने दोनों त्रिभुजों को सर्वांग सम्टा नियम समकोण कर्ण भुजा तो इसलिए ओ एल बराबर है ओ एम से यहां पर हमने सर्वांग सम्टा प्रमेसे त्रिभुज के संगत भाग को बराबर बताया है तो यह इस प्रमे इस प्रमे में यही सिद्ध करना है करके देखें एक वृत्त के केंद्र से सम्दूरस्त जिवाएं लंबाई में बराबर होती हैं उपपती देख